मेरे अजीज दोस्तों और बुजरगों विहार में 20 सीट पर हम लड़े पांच पर अलहम्द लिल्ला अल्ला ने कामियाबी दी अब बच्चिये जो 15 सीट है नव सीट पर आर जेडी कांगरेस सीपी आई सीपी एम सीपी अमेले बनके महागडबंदन मनाये नव पर वो जीत के हमारे खिलाफ छे पर नितीश कुमार और बीजेपी जीती अच्छा वो नव जो जीते जहां पर हमारे नव कैंडे थे उनकी मैजारेटी हमार कुछ होट मिल उससे बढ़के विलिए जुच्छे एंडिये जीती उनका जो ठोटा लोड था वो मनलिस के उम्मिनवारों से बलके था हर कैंडेट का मगर उसके बाद शुरू हो गए देखो उनू करे दो एक उनू करे अरे प्यारे सतर साल से कोई तुम के अरे साम में खड़ा नहीं बता हूं आज बिहार की सरजमीन पर सीमानचल की सरजमीन पर सीमानचल की जंता ने मनलिस एतिहाद मुस्लमीन को कामिया जी आँ और महाँ की खास्तोर से गवातीन से जब जाकर मीडिया के लोग पूछते थे अपकी बार किस को ओड़ देंगे और गोल टोपी वाले को दे मेरे को जब मालूम मा मिला है गोल डोपी तो सबकी गोल रहती ये बले नहीं वो गोल डोपी आख तो मीडिया के लोगे बुझा क्यों देंगे तो हमारी माँ और बेरे ने कहा कि उसको सब्ता से महपत नहीं ये बात बिल्कुल सही है हम कोई अख्तेदार की कुर्सियों पर बैटना मौरा मकसद नहीं है हमारा मकसद यह है कि दलीत मुसल्मान से इंसाफ हो मुझे कोई मिनिस्टर बनके अपनी गारी पे लाल लाई लाई टाई टाई करके निकलना नहीं है मेरा मकस्द ये है कि अगर मेरा नुमाइंदा कामियाब होगा तो वो जब आईवान इसंबली में जाएगा तो गरीबों की आवाज बनेगा वो मसलुमों की आवाज बनेगा वोक के लिए लड़ेगा आईवान को हिला के रख देगा हमको अब तक हम सिर्फ ओधों के लिए कामियाब करते हैं अब हमको ओधों की जरूरत नहीं है मिनिस्टर की बनने की जरूरत नहीं हमको बेबाग नुमाइंदे चाहिए जो मुसल्मानों के मसाहिल को समझे तो दलितों के इंसाफ के लिए ये मंजले से तिहाद मुस्लमीन का पैगाम